अच्छा कल ऐसे समझा दी, ओके चलिए ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों अच्छे होंगे। जो लोग यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं, अगर कंप्लीट कोर्स चाहिए तो नीचे व्हाट्सएप का लिंक मिलेगा, व्हाट्सएप का नंबर मिलेगा, कॉल करके भी बात कर सकते हो, सारी जानकारी फाइंड कर सकते हो और कंप्लीट कोर्स SSC steel का और केसी सेकंड का ज्वाइन कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर फर्स्ट अपना कंप्लीट हो गया था। चैप्टर सेकंड के अंदर कनेक्शन अपन ने स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। कनेक्शन का कल कनेक्शन पढ़ लिया था अपन ने। अच्छा कल कनेक्शन शुरू किए करने वाले थे ना, चलिए आज शुरुआत से करेंगे, कल वीडियो अच्छा नहीं बना तो शुरुआत से, ठीक है। कनेक्शन फिर से एक बार देखो दोस्तों, दूसरा चैप्टर है, सेकंड चैप्टर है कनेक्शन steel के अंदर। काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पहली चीज तो समझ लीजिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कनेक्शन के अंदर। कनेक्शन का मतलब क्या होता है अगर समझिए तो, कनेक्शन मतलब क्या हो, अगर हिंदी में बोला तो जोड़ना, दो चीजों को जोड़ना कनेक्शन कहलाता है। steel का स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो किस चीज को जोड़ेंगे, जिस चीज का स्ट्रक्चर बना रहे हैं उसी को जोड़ेंगे ना, मतलब steel की प्लेटों को जोड़ेंगे आपस में, steel के सेक्शंस को जोड़ेंगे। तो मान लेता हूँ steel का फर्स्ट सेक्शन ये है और दूसरा सेक्शन आपका ये है। अब इन दोनों को आपस में जोड़ना है मेरे को, तो इन दोनों को जोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ कुछ जुगाड़ लगाना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, चलो एक प्लेट ये नीचे वाली प्लेट इसको यहाँ रखता हूँ और इस वाली प्लेट को इसके ऊपर रखता हूँ, ठीक है। इस दूसरी वाली प्लेट इसको इस तरीके से ऊपर रखता हूँ और यहाँ पे एक करता हूँ होल। क्या करता हूँ भाई, होल करता हूँ। ये मैंने कर दिया होल। अब इस होल के अंदर कुछ डालूंगा, नट बोल्ट रिबिट पिन कुछ भी डालूंगा और उसको हैमरिंग करके, ठीक है। हैमरिंग का इन the sense क्या होता है, हैमरिंग मतलब जैसे ये आपकी रिबिट होती है ना, कुछ ऐसे समझेंगे अभी, ऐसे रिबिट होती है, तो ये वाला पार्ट ऊपर ही रहेगा, नीचे वाला पार्ट डालेंगे अपन होल के अंदर। और अगर इधर साइड से इसकी जो मत्था कहलाता है, ये सैंक बोलते हैं इसको, अगर इसको अपन बराबर पीट के बराबर ऐसे चपटा नहीं करेंगे ना तो क्या होगा, बुचक जाएगा, है ना, निकल जाएगा। इसलिए हमको इसको पीटना जरूरी होता है, हैमरिंग करनी जरूरी होती है, ठीक है। हैमरिंग कर देंगे इस तरीके से आपका एक कनेक्शन बन जाएगा, ठीक है। क्या बन जाएगा आपका कनेक्शन, तो इसे बोलते हैं अपन कनेक्शन, ठीक है। जो लिख रहा हूँ मैं आपको आज क्लियरली विजुअल है क्या, बताइए रश्मि, ठीक है। तो इसे बोलते हैं कनेक्शन। अब ये कनेक्शन होते कितने प्रकार के हैं, लिखते जाइएगा साथ साथ आप, ठीक है, साथ साथ में लिखते भी जाइएगा। ये कनेक्शन जो है तो कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है। ये कनेक्शन कितने प्रकार के अपन ने पढ़े थे, कौन कौन सा, क्या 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 क्या, वेल्डिंग नहीं, वेल्डिंग वेल्डिंग, WEL वाला, WEL वाला। हाँ, वाइडनिंग अलग चीज होती है, पता है। वाइडनिंग आप पढ़ोगे, हाँ अच्छा हाँ ऐसे लिख लिया, बट वो WELDED है, ठीक है, वेल्डेड, हाँ वेल्डेड भाई, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। वाइडनिंग भी एक वर्ड है, ठीक है। वाइडनिंग आप यूज करोगे पता है कहाँ, एक्स्ट्रा वाइडनिंग हाईवे इंजीनियरिंग के अंदर जब आप सड़कें बनाओगे तो वहां पे एक कॉन्सेप्ट आता है एक्स्ट्रा वाइडनिंग। अभी पढ़ रहे होगे ना हाईवे इंजीनियरिंग, या पढ़ चुके होगे? हाँ, तो वहां पे आता है वाइडनिंग, एक्स्ट्रा वाइडनिंग अपन प्रोवाइड करते हैं मोड्स वक्त, ठीक है। चलिए देखिए, कनेक्शन जो है हमारे civil engineering के सिलेबस में ये चार प्रकार के कनेक्शन टोटल पाए जाते हैं। पहला तो क्या, कनेक्शन मतलब दो प्लेटों को आपस में जोड़ना है, ये दो से अधिक प्लेटें भी हो सकती है, ठीक है, और उनको आपस में जोड़ना है। ये चार प्रकार के कनेक्शन अपन पढ़ते हैं जनरली, ठीक है दोस्तों। चार प्रकार के कनेक्शन। पहला होता है अपना रिविटेड कनेक्शन, ठीक है, क्या होता है रिविटेड कनेक्शन, हाँ रिविटेड कनेक्शन। दूसरा होता है अपना बोल्टेड कनेक्शन, ठीक है, दूसरा होता है अपना क्या, बोल्टेड कनेक्शन, ठीक है। इसके बाद आता है अपना कौन सा, पिन कनेक्शन, पिन कनेक्शन। और चौथा होता है आपका क्या, चौथा होता है आपका वेल्डेड कनेक्शन, ठीक है, वेल्डेड कनेक्शन। अब देखो ये जो कनेक्शन बनाए गए हैं, कनेक्शन मतलब दो पार्टों को, दो steel प्लेटों को आपस में जोड़ना है by using different type of material. जैसे अगर आप रिविट का यूज करके जोड़ रहे हो तो रिविटेड कनेक्शन हो गया। बोल्ट का यूज, बोल्ट मतलब नट बोल्ट वाला, देखो ना नट बोल्ट रहते हैं जिसमें, अगर उसका यूज कर रहे हो तो बोल्टेड हो गया। पिन का यूज करके जोड़ रहे हो तो पिन कनेक्शन। अगर वेल्डिंग करके जोड़ दे रहे हो दो प्लेटों को रखा वेल्डिंग कर दिया, वेल्डिंग करने पे जोड़ रहे हो तो उसको बोलते हैं वेल्डेड। वेल्डिंग कैसे करते हैं, वेल्डिंग जानते हो, कोई धातु होती है उसको अपन टेम्परेचर पे गर्म करके दोनों में चिपका के पिघला देते हैं, कोई वेल्डिंग होती है। वेल्डेड तो आपने वर्कशॉप के अंदर किया ही होगा, ठीक है। ये होता है अपने सिलेबस के अंदर, पॉलीटेक्निक diploma के सिलेबस के अंदर या इंजीनियरिंग के सिलेबस के अंदर या किसी भी एग्जाम के अंदर भी ये दो ही ज्यादातर पूछे जाते हैं। एक होता है वेल्डेड और एक होता है अपना रिविटेड कनेक्शन, ठीक है। रिविटेड, वेल्डेड, थोड़ी बहुत मात्रा में आपका बोल्टेड पूछा जाता है। ये pin connection not much important, ये नहीं पूछा जाता है। अपन ये दो चीजों के बारे में पढ़ेंगे, थोड़ी बहुत आइडिया इस बोल्टेड का भी देंगे, ठीक है। अब इन सभी के भी दो दो टाइप होते हैं, ठीक है, इन सभी के भी दो दो टाइप होते हैं। जैसे कि अगर मैं पहली बात करूं तो पहले बात करते हैं रिविटेड की, तो इसका भी एक होगा डायरेक्ट कनेक्शन, जिसको बोलेंगे अपन डायरेक्ट रिविटेड कनेक्शन। और दूसरा टाइप होगा आपका इसेंट्रिक रिविटेड कनेक्शन। क्या है, Eccentric riveted connection, direct connection, direct riveted connection और इसेंट्रिक रिविटेड कनेक्शन। अब ये डायरेक्ट क्या है और इसेंट्रिक क्या है तो समझिएगा थोड़ा सा। जैसे मैंने बोला कि ये प्लेट है आपकी, ठीक है, और दूसरी प्लेट ये, इसके ऊपर मैंने इस प्लेट को रखा और डायरेक्टली जोड़ दिया, ठीक है। अब इधर से इस पे फोर्स लग रहा है इधर, और इसमें इधर लग रहा है, ये पी का फोर्स दोनों तरफ लग रहा है। तो इसमें देख रहे हो कि इस जो पी की लाइन ऑफ एक्शन है ये दोनों की सेम है, इधर से ये आ रहा है, इधर से ये आ रहा है, दोनों एक दूसरे के पैरेलल ऊपर नीचे आ रहे हैं, तो लाइन ऑफ एक्शन सेम है। जब भी दोनों फोर्सेस की लाइन ऑफ एक्शन सेम होती है तो उस केस में किसी प्रकार की इसेंट्रिसिटी जनरेट नहीं होती। देखो इसेंट्रिसिटी, इसेंट्रिक मतलब इसेंट्रिसिटी ना हो जिसमें, ठीक है, मतलब जैसे बात करते हैं अपन इसेंट्रिक कनेक्शन मतलब थोड़ी बहुत अगर इसेंट्रिसिटी हो तो, जैसे मैं इसकी बात करूँ, एक प्लेट इधर है, दूसरा प्लेट आप ऐसे जोड़ रहे हो, ठीक है, ये इधर जा रहा है लोड, इसमें इधर लग रहा है, दूसरा लोड इधर लग रहा है। अब इस लोड को अगर बैलेंस करना है तो कैसे बैलेंस होगा भाई, ये तो इधर जा रहा है और ये वाला लोड इधर जा रहा है, तो ये इस पार्ट को इधर घुमाने की कोशिश करेगा, ये इस पार्ट को इधर घुमाने की कोशिश करेगा, मतलब एक प्रकार से रोटेशनल इफेक्ट आ रहा है ना, इसेंट्रिसिटी के कारण रोटेशन का इफेक्ट आ जाता है। तो उसके लिए हम लोग को एक एक्स्ट्रा डिजाइन करना पड़ता है इसेंट्रिक के लिए, एक प्रकार के इसेंट्रिक कनेक्शन मतलब ऐसा कनेक्शन जहां लोकेशन यानी कि जोड़ने के कारण, कनेक्शन बनाने के कारण इसेंट्रिसिटी आ जाए। इसेंट्रिसिटी यानी कहते हैं एक और इफेक्ट जनरेट हो जाए, रोटेशन का इफेक्ट, उसको अपन अगर टारगेट पर डिजाइन करते हैं तो अपना इसेंट्रिक कनेक्शन कहलाता है। बाकी डायरेक्ट रिवेटेड कनेक्शन क्या है, डायरेक्ट दो प्लेटें रखो, कुछ नहीं, होल करो, होल करने के बाद यहाँ रिविट डालो, हथौड़ी से पीट पीट के और उसको बराबर कर दो, ठीक है, ये होता है अपना कौन सा रिवेटेड कनेक्शन। आगे बात समझ में। वेल्डेड के अंदर क्या करते हैं भाई, वेल्डेड के अंदर क्या करेंगे अपन, कुछ नहीं, दो प्लेटें लेके जाएंगे, एक के ऊपर एक को रखेंगे बस ऐसे, ठीक है, और इसके अंदर वेल्डेड कर देंगे। यहाँ पे धातु होती है ना वेल्ड करने वाली, उसको पिघला के चिपका देंगे, that's it, welded connection हो गया बस, ठीक है। अब इसमें ज्यादा मजबूत कौन रहता है, कौन ज्यादा हमारे लिए लाभदायक है, किसको बनाने से हमें कम पैसा लगेगा, भाई हमको तो मेन मुद्दा ये है ना, पैसे बचाने हैं अपनी गवर्नमेंट के, ठीक है। अभी आप गवर्नमेंट पे जाओगे तो गवर्नमेंट के पैसे बचाने हैं, खुद का काम करोगे तो खुद के पैसे बचाने, कुल मिलाकर कि कौन सा कनेक्शन बनाओगे, प्लस स्ट्रेंथ का ध्यान रखना है, ठीक है, स्ट्रेंथ का ध्यान रखना है कि मजबूती भी रहे, हमारे ज्यादा पैसे भी ना लगे। तो ऐसा कौन सा वेल्डेड है, इनकी किस तरीके से डिजाइन होगी, वो सारा अपन कनेक्शन के अंदर पढ़ेंगे। फिर दो आपको steel मेंबर दिए जाएंगे, उनको आपको कनेक्शन करने हैं, लोड के हिसाब से कनेक्शन करने हैं, ठीक है, कनेक्शन डिजाइन करने हैं। तो आज इसके अंदर अपन सारी चीजें डिस्कस करेंगे। आज पहला लेक्चर है, बाय the way से आगे करके चलते रहे। ये बात तो रश्मि जी आ रहा है समझ में? अच्छा चलिए बढ़िया आ रहा है। आप बढ़िया से खा पी के बैठा करो इतने टाइम, ठीक है, फुल एनर्जी के साथ। अच्छा खा पी के बैठे हो आज? कौन रितिका नहीं खाई खाना? बहुत सही, इस बात के लिए इतने पैसे। हाँ चलिए, किसी की आवाज नहीं निकल रही ना, बताते रहिए भाई, डाउट पूछते रहिए तभी तो समझ में आएगा, है ना। यूट्यूब वाले दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं होगी पढ़ने में। चलिए ये तो बात होगी कनेक्शन की, किस तरीके से कनेक्शन होते हैं। अब बात करते हैं सबसे पहले रिवेटेड कनेक्शन की। कौन से कनेक्शन भाई? रिवेटेड कनेक्शन की। रिवेटेड कनेक्शन स्टार्ट करेंगे रिवेटेड कनेक्शन से। देखो रिवेटेड मतलब रिविट को जोड़, रिविट का यूज करके कनेक्शन बनाना है, रिवेटेड कनेक्शन। अच्छा रिविट को जोड़ना है तो रिविट है क्या चीज पहले तो ये बता दो। चलो यहीं से स्टार्ट करते हैं। रिविट मतलब इस प्रकार का कुछ कुछ दिखता है, ठीक है, इस तरीके का।
ये आपका एक रिविट है, इसके दो पार्ट होते हैं। ये जो नीचे वाला आपको चौकोर पार्ट दिख रहा है ना, रेक्टेंगल वाला, ठीक है, इसको बोलते हैं अपन सैंक। क्या बोलते हैं भाई? सैंक, SHANK, shank बोलते हैं। ये जो ऊपर वाला आपको दिख रहा है, ठीक है, इसको बोलते हैं अपन हेड। क्या बोलते हैं? हेड। जब इसको अपन होल के अंदर डालते हैं ना, जो आपने होल बनाया हुआ है उसके अंदर डालेंगे तो ये वाला पार्ट घुस जाएगा। इसमें अपन ऐसे बार बार हैमरिंग करके और इस वाले पार्ट को ऐसे चिपका देते हैं, ऐसा हो जाता है फिर ऐसा ऐसा, अब ये फिर फंस जाता है, फिर नहीं निकलता ये। इस तरीके से अपन रिवेटेड कनेक्शन बना देते हैं, ठीक है। अगर अपन बात करते हैं डायामीटर की, बोलते हैं ना कि रिबिट का कितना डायामीटर यूज होगा, तो डायामीटर हेड का नहीं होता, वो होता है सैंक का। इस सैंक के डायामीटर की बात की जाती है। जैसे मान लेते हैं इसके डिनोट करते हैं फाई से, ठीक है, किससे डिनोट करते हैं? फाई से। तो बोलेगा कि diameter of shank, diameter of rivet या कि फाई, तीनों चीज आपकी सेम होती है, ठीक है। Diameter of shank, diameter of rivet, ठीक है, और यह फाई से डिनोट करते हैं इसको, ओके। अब जैसे मान लीजिए आप कहाँ डालने वाले हैं इसको, दो प्लेटों के अंदर। मान लीजिए ये प्लेट आपकी नंबर 1 और ये दूसरे नंबर की प्लेट, एक के ऊपर अपन ने दोनों को रख दिया। अब इसके ऊपर लग रही है लोडिंग पी की, ठीक है। अब इस लोडिंग के कारण अपने को कनेक्शन डिजाइन करना है। अपन रिवेटेड कनेक्शन यदि करेंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले बनाएंगे यहाँ पे एक होल और इस होल के अंदर डालेंगे रिवेट। ये जो होल होगा इसके डायमीटर को क्या बोलेंगे, इसके व्यास को क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे अपन स्मॉल डी से डिनोट करेंगे। क्या भाई, स्मॉल डी। ये होगा आपका डायामीटर ऑफ होल, ठीक है, क्या होगा, डायामीटर ऑफ होल। अब आपके दिमाग में सीधी सी बात समझ में आ गई कि भैया ये डायामीटर ऑफ होल इस डायामीटर ऑफ रिविट से तो बड़ा ही होगा, तभी तो भाई साहब इसके अंदर ये रिविट जा पाएगी। और हम लोग जो रिविटिंग करते हैं ये करते हैं हॉट रिविटिंग। हॉट रिविटिंग का मतलब होता है, रिविटिंग दो प्रकार से की जाती है, कोल्ड रिविटिंग और हॉट रिविटिंग। हॉट रिविटिंग का मतलब ये होता है कि रिविट को पहले गर्म किया जाता है, बहुत ज्यादा गर्म किया जाता है, इसके बाद उसको अपन पीट पीट के चिपका पाते हैं, हैमरिंग कर पाते हैं। अदरवाइज अगर ठंडे पे करेंगे ना, ठंडे रिविट पे, तो उसके अंदर वो ब्रिटल हो जाएगा, भंगुर हो जाएगा, टूट टूट के उसके टुकड़े इधर उधर बिखर जाएंगे, ऊपर ये प्रॉपर उसके अंदर उसका जो क्रॉस सेक्शन एरिया वो, जैसे अभी अपन इसको पीटेंगे तो क्रॉस सेक्शन इसके फैल जाना चाहिए ना, अपन यही तो चाहते हैं फैल जाए तो रिविट हो जाए पूरा, निकले ना, तो फैलता नहीं वो टूट जाता है। इसलिए हमको करनी पड़ती है हॉट रिविटिंग। तब हॉट रिविटिंग जिस चीज को अपन गर्म करते हैं तो उसका वॉल्यूम बढ़ जाता है। तो अगर इसका वॉल्यूम, अगर इसी के बराबर होल को रखेंगे तो इसका वॉल्यूम तो गर्म करने पर बढ़ गया, मतलब अगर ये फाई और ये डी दोनों बराबर होंगे तो भाई साहब इसको अपन गर्म करेंगे तो बढ़ गया ना ये, और अगर ये बढ़ गया, ठीक है, अगर ये बढ़ गया तो फिर तो आप इसके अंदर डालोगे तो जाएगा ही नहीं, है ना, फंस गई बात। तो क्या करें, इसका एक काम करते हैं अपन इसको पहले से ही बढ़ा देते हैं, ठीक है। मान लीजिए अगर आपका फाई, अच्छा पूछोगे कितना बढ़ा देते हैं, कितना बढ़ा के डायमीटर रखेंगे, तो ये जो आपका डी रखते हैं दो केस में, अगर आपका फाई, ठीक है, अगर आपका फाई लेस देन है, ठीक है, अगर आपका फाई, ठीक है, अगर आपका फाई लेस देन और इक्वल टू है 25 mm, मतलब जो आपने रिबिट यूज की है उसके सैंक का डायमीटर 25 mm या उसके बराबर है, तो आप जो होल का डायमीटर यूज करोगे वो 25 mm तो रिबिट का हो गया, प्लस 1.5 mm बढ़ा दोगे। सही बात है क्या? कितना बढ़ा दोगे? 1.5 mm। दूसरी कंडीशन ये है कि यदि आपका जो रिबिट का डायमीटर है वो फाई जो है ये ग्रेटर देन है किससे? 25 mm से, ठीक है भाई, ग्रेटर देन है किससे? 25 mm से, ओके, 25 mm से ज्यादा है, तो इस केस में जो डायमीटर ऑफ होल होगा वो 25 प्लस 2 mm होगा, मतलब 25 में कितना ऐड कर दोगे आप? 2 mm। तो इस तरीके से आपको डायमीटर ऑफ होल रखना है। कोई दिक्कत किसी को? कोई दिक्कत भाई साहब किसी को? रश्मि जी बताइए। चलिए चलिए बढ़िया। इसके बाद बात करेंगे अपन कुछ टर्मिनोलॉजीज की, कुछ इंपॉर्टेंट कनेक्शन से रिबिट के अंदर क्या क्या होती है। जैसे आपने कल देखा था क्या पिच क्या होती है, एज क्या होती है, गेज क्या होती है और इंड क्या होती है, ठीक है, ये डिस्टेंसेस क्या होती है। तो हेडिंग डालिए some important definition of riveted connection, ठीक है, हेडिंग डालिएगा some important definition of riveted connection, ठीक है, some important definition of riveted connection, ठीक है दोस्त, ये क्या होती है चीजें समझिए इसको। Some important definition of riveted connection ये होता है कि इसमें सबसे पहले बात करेंगे पिच की। चलो एक डायग्राम के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मान लेता हूँ ये पहली प्लेट है आपकी, ये ऐसी आपकी एक माइल्ड steel की प्लेट है, ठीक है, और ये आपकी दूसरी प्लेट है जो मैंने इसके ऊपर रखी हुई है, ओवरलैप करके रखी हुई है, ठीक है। इस पे इधर की तरफ फोर्स लग रहा है पी का, इसमें इधर की तरफ फोर्स लग रहा है पी का। ये कंफ्यूज मत होइए भैया, आप बार बार ये टेंसाइल फोर्स क्यों लगा देते हो, क्या स्ट्रक्चर में सिर्फ टेंसाइल फोर्स आता है, ऐसा कैसे होता है? तो नहीं मेरे दोस्तों, इसके अंदर कंप्रेसिव भी आता है। मैंने जस्ट टेंसाइल लगा दिया क्योंकि मेरा मन करता है, ठीक है। टेंसाइल इसके अंदर कंप्रेसिव भी आता है, डिजाइन अपन दोनों के लिए करेंगे, टेंसाइल और कंप्रेसिव के लिए, ठीक है। तो मान लेता हूँ कि इसके अंदर मैंने कनेक्शन बनाया हुआ है, ये लीजिए 6 रिवेट लगे हुए, ठीक है, क्या बोल रहे हो इसमें? चलिए मान लीजिए 6 रिवेट लगे हुए हैं, ठीक है, ये 6 रिवेट लगे हुए हैं। तो ये जो 6 रिवेट है आपके, अगर ये फोर्स की दिशा में, फोर्स मतलब किधर लग रहा है, फोर्स तो ऐसे लग रहा है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में फोर्स लग रहा है ना, तो अगर आप दिशा हॉरिजॉन्टल एक्सिस के पैरेलल नापोगे, इस हॉरिजॉन्टल एक्सिस के समानांतर नापोगे, किसके बीच की, दो रिवेट से सेंटर के सेंटर तक की, ये रिवेट का सेंटर और ये रिवेट सेंटर मतलब इसका एकदम सीजी से, ठीक है, एकदम बीच से लेना है, तो ये रिवेट हो गया इसके एकदम बीच से, ये रिवेट एकदम बीच से, तो ये जो डिस्टेंस होगी ना, इस डिस्टेंस को बोलेंगे अपन पिच। क्या बोलेंगे? पिच। फोर्स की दिशा में दो रिवेट के बीच की डिस्टेंस को बोलते हैं रिविट, सॉरी पिच, ठीक है। अगर अपन फोर्स की परपेंडिकुलर दिशा में देखें, ये आपका बल लग रहा है, इसकी परपेंडिकुलर मतलब 90 डिग्री ये वाली दिशा में, वर्टिकल एक्सिस में, तो ये वाली जो दिशा होगी, ठीक है, ये वाली जो दिशा होगी इसमें दो रिविटों के बीच की सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस, कौन सी distance, centre to centre distance, ये कहलाती है अपनी क्या, गेज। क्या कहलाती है भाई, गेज, GAUGE, gauge कहलाती है, ठीक है। और अगर बात करें अपन इंड की, ठीक है, बात करें अपन इंड की, तो फोर्स की दिशा में जिधर साइड बल लग रहा है, अंतिम रिविट के सेंटर से प्लेट के आखिरी सिरे तक की दूरी को, प्लेट के आखिरी सिरे तक की, इधर समझ सकते हो, ये प्लेट का आखिरी सिरा हो गया और ये अंतिम रिविट का सेंटर से दूरी हो गई, तो अंतिम सिरे से प्लेट के आखिरी रिविट के सेंटर तक की डिस्टेंस को बोलते हैं end distance. Distance between last rivet to the edge of plate in the direction of force is called end distance, ठीक है, is called end distance. और अगर इसके पैरेलल देखें, मतलब आखिरी रिविट से, आखिरी रिविट के सेंटर से प्लेट के सिरे तक की दूरी, बट दूरी कहाँ निकालनी है, फोर्स के परपेंडिकुलर दिशा में, तो इसको बोलेंगे अपन एज। एक मिनट, एज डिस्टेंस एक बार समझाते हैं फिर से। पिच और इंड याद रखिएगा, दोनों सेम चीजें, पिच और इंड ये दोनों फोर्स की दिशा में नापी जाएंगी। बल ऐसे लग रहा है तो मैं भी दूरी ऐसे ही नापूंगा, ठीक है। गेज मान लीजिए बल ऐसे लग रहा है ना, तो मैं गेज और इंड एज ऐसे नापूंगा, एकदम उसके 90 डिग्री पर। पिच और इंड मैं ऐसे नापूंगा, ठीक है, ऐसे ऐसे। तो मान लीजिए मेरा फोर्स ऐसे लग रहा है तो मैं ऐसे ही नापूंगा, और वो पिच क्या होगी, दो रिविट के बीच की सेंटर टू सेंटर पिच है। लास्ट रिविट के सेंटर से प्लेट के सिरे के बीच की दूरी इंड है, और दोनों किस डायरेक्शन में नापी हमने, फोर्स की दिशा में, ठीक है। Okay, clear concept. Gauge की बात करें तो गेज देखिए क्या है, गेज और एज, फोर्स की परपेंडिकुलर, फोर्स लगा ऐसे दूरी नापेंगे ऐसे, फोर्स लगा ऐसे दूरी नापेंगे ऐसे, तो ये जो ऐसी दूरी होगी परपेंडिकुलर ऑफ the force, उसको बोलेंगे गेज। और ये कहां तक की दूरी होगी, in between centre to centre distance of two rivet, दो रिविट के बीच की सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, ठीक है। बात करें अगर एज डिस्टेंस की, तो एज डिस्टेंस क्या होती है, लास्ट रिविट के सेंटर से प्लेट के सिरे तक की दूरी को क्या बोलते हैं अपन, एज बोलते हैं। और ये किधर की दूरी है, in the perpendicular direction of force, perpendicular direction of force. Clear हो गई सारी चीजें, ये पिच, गेज, इंड और एज समझ में आगे नहीं आई? बताइए बताइए, आगे समझ में? चलिए बहुत बढ़िया। अगर ये आ गई तो आपने इसे लिख भी लिया होगा, है ना। मैं ऐसा आशा करता हूँ कि आप साथ साथ में लिखते भी जा रहे हो, है ना, तो मेरी आशा को तोड़िएगा नहीं, है ना, लिखते जाइएगा। हाँ बहुत सही। चलिए इरेज करें इसको, ठीक है।
देखो यार नोट्स ना खुद के लिखे ही समझ में आते हैं, है ना, दूसरे के समझ में नहीं आते। जैसे आपको, अगर आप एक लड़की हो तो बॉयफ्रेंड आपका खुद का बनाना पड़ेगा, यदि आप एक लड़के हो तो गर्लफ्रेंड आपको खुद की बनानी पड़ेगी। दूसरों की सिर्फ देखने में अच्छी लगती है, काम नहीं देती, ठीक है। और इसी तरह के नोट्स होते हैं, देखने में दूसरे के अच्छे लगते हैं नोट्स, काम ना खुद के ही देते हैं, ठीक है। समझ रहे नहीं समझ? इसलिए बनाइए नोट्स, खुद बनाइए आप। चलिए स्टार्ट करते हैं आगे। ये तो बात होगी किसकी, कनेक्शन की, ठीक है। अब बात करेंगे टाइप्स ऑफ ज्वाइंट की, ठीक है। हेडिंग अपना कौन सा डालिएगा, टाइप्स ऑफ ज्वाइंट। भैया ये बताइए कि जो आप ज्वाइंट बना रहे हो ये कितने प्रकार से बना सकते हो, इसके अंदर ये पढ़ने वाले हैं टाइप्स ऑफ ज्वाइंट, ठीक है, टाइप्स ऑफ ज्वाइंट। देखो अपन दो प्लेटों को दो तरीके से जोड़ सकते हैं। कैसे? मान लीजिए पहला प्लेट है और ये दूसरा प्लेट है, ठीक है ना। तो ये मान लीजिए पहला है, ये मान लीजिए दूसरा है। अब इन दोनों को या तो अपन एक दूसरे के, पहली कंडीशन देखिएगा कैसे जोड़ सकते हैं। पहली कंडीशन, एक प्लेट को लाया, दूसरे प्लेट को इसके ऊपर रखा, ये फर्स्ट प्लेट, सेकंड प्लेट, यहाँ पे किया होल, होल करने के बाद यहाँ डाला रिबिट, ये रिबिट डल गई आपकी, और यहाँ से इसका ऐसा मत्था निकला, इसको अपन ने पीट पीट के कर दिया बराबर, ये कर दी रिबिटिंग। तो ये क्या हो गया, एक प्रकार का क्या हो गया, कनेक्शन हो गया। किस कंडीशन पे? तो एक दूसरे के ओवरलैप कर दिया अपन ने। तो इस प्रकार की ज्वाइंट को बोलते हैं लैप ज्वाइंट। क्या बोलते हैं भाई? लैप ज्वाइंट बोलते हैं। एक के ऊपर एक ओवरलैप कर दिया, इधर से आपको फोर्स लग रहा होगा। अब यहाँ पे मैंने क्या लगाया है, रिवेटेड लगाया है। जरूरी नहीं कि रिवेट लगाएंगे बोल्ट भी डाल, सॉरी रिवेट लगाए, जरूरी नहीं यहाँ पे बोल्ट भी डाल सकते हैं, यहाँ पे वेल्ड भी कर सकते हैं। वेल्ड करने के लिए यहाँ पे वेल्ड कर देंगे ऐसे, ठीक है, यहाँ पे ऐसे वेल्ड भी कर सकते हैं। पर एक ही चीज करेंगे, या तो रिवेट करेंगे या तो वेल्ड करेंगे, है ना भाई साहब। पैसे थोड़ी नहीं इतने हमारे पास, समझ रहे हो ना। मजबूती जब एक से मिले तो क्यों इन्वेस्ट करें फालतू का, एक ही चीज करनी है, एक ही कनेक्शन बनाना है इसमें। दूसरा कंडीशन क्या है? दूसरा कंडीशन ये है कि अब इसमें एक पता है, एक इसका नुकसान है। इसका नुकसान पता है क्या है? नुकसान ये है कि देखो ये जो फोर्स पी इधर लग रहा है, अगर इसकी लाइन ऑफ एक्शन देखेंगे तो ये इधर जा रही है सीधा, अगर ये फोर्स पी की लाइन ऑफ एक्शन देखें तो ये सीधा ऐसे जा रही है। तो मुझे एक बात बताइए, क्या दोनों फोर्स, दोनों बलों की लाइन ऑफ एक्शन अलग अलग है, एक लाइन पे नहीं है ना? है, जैसे मैं बोलूं आप ऐसे खड़े हो, ठीक है, अभी आप एक आदमी आपको इधर से हाथ खींचे और दूसरा आपका पैर खींचे तो आप क्या करोगे? आप घूम जाओगे ना, ऐसे घूमोगे नहीं घूमोगे बताओ ना?
यार ऐसे हो, एक आदमी हाथ खींच रहा है, दूसरा पैर खींच रहा है, तो घूम जाओगे ना। लेकिन वहीं अगर देखें सेम चीज इसके अंदर होती है, एक इधर खींच रहा है और एक इधर खींच रहा है, तो ये जो दूरी बन रही है ना, जैसे आपका हाथ है और पैर के बीच में कुछ दूरी है ना परपेंडिकुलर, ये हाथ यहाँ पे, पैर नीचे है, आदमी हाथ खींच रहा है इधर तो बल लग रहा है यहाँ पे, पैर खींच रहा है उधर तो बल उधर लग रहा है, तो बीच में ये जो गैप है इसकी वजह से इसेंट्रिसिटी आ रही है, इसलिए आप घूम जा रहे हो, समझ रहे हो। सेम चीज इसके अंदर हो रहा है, ये फोर्स पी इधर लग रहा है, ये फोर्स पी इधर लग रहा है, बीच में दोनों के बीच में ये एक्स की इसेंट्रिसिटी आ गई, तो इसलिए ये घूम जा रहा है। तो फिर किस कंडीशन में ना घूमेगा, वो कंडीशन होगी ऐसे, आप खड़े हो, एक आदमी इधर से ये हाथ खींचे, एक ये खींचे, अब दोनों बल एक ही लाइन पे लग रहे हैं, ये देखो इधर से और इधर से। तो अब आप इधर से कोई खींचेगा इधर जाओगे, इधर खींचेगा इधर, दोनों बराबर खींचे तो खड़े हो, स्थायी हो, किधर जाओगे? क्या कोई मूवमेंट आ रहा है? आप बताओ क्या घूमोगे आप? बताओ, ऐसे अगर फोर्स इधर लग रहा है इधर कोई घूमोगे? नहीं घूमोगे ना। तो अगर अपन फोर्सेस की लाइन ऑफ एक्शन को सेम कर दें तो उस फोर्स को बोलते हैं बट जॉइंट, सॉरी उस जॉइंट को बोलते हैं बट जॉइंट। तो लैप जॉइंट के अंदर खामी क्या है, गड़बड़ी क्या है? गड़बड़ी ये है कि इसके अंदर इसेंट्रिसिटी का इफेक्ट प्रोड्यूस होता है। किसका भाई? इसेंट्रिसिटी का इफेक्ट आता है, ओके। और दूसरी अगर मैं बात करूं, दूसरी बात करूं किसके अंदर, दूसरी अगर बात करूं मैं बट जॉइंट के अंदर, दूसरे प्रकार की जॉइंट, ठीक है, ये सेकंड कंडीशन है। फर्स्ट कंडीशन ये थी, सेकंड कंडीशन ये है कि जो ये इफेक्ट था इसको हम लोगों ने दूसरे जॉइंट के अंदर सॉल्व कर दिया। क्या कर दिया? तो हमने ये कर दिया, ये पहला जॉइंट, ये पहली प्लेट, उसके बगल में रख दी दूसरी प्लेट, ये लो एकदम बगल में रख दी, क्योंकि हमको फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन सेंड करनी थी ना, तो हमने एकदम सीधे पे रख दिया, एक ही एक्सिस में रख दिया दोनों प्लेटों को। तो इधर से एक फोर्स पी लगे, इधर से दूसरा फोर्स पी लगे, अब इसकी लाइन ऑफ एक्शन इधर जा रही, इसकी लाइन ऑफ एक्शन इधर जा रही, दोनों एक ही लाइन पे हो गई। मतलब वही हाल हो गया कि एक आदमी इधर से हाथ खींच रहा है, दूसरा इधर से खींच रहा है, अब आप हिल भी नहीं रहे हो, मतलब आपके अंदर मजबूती तो उस लोड को सह रहा हो, कोई घुमाने वाला इफेक्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। इसको बोलते हैं बट जॉइंट। पर ऐसे जोड़ोगे कैसे? फेविकॉल थोड़ी है कि कुछ भी चिपका दोगे, तो कैसे जोड़ोगे? कुछ तो सपोर्ट लगाना पड़ेगा ना। तो अपन क्या करते हैं, कवर प्लेटें लगाते हैं। तो एक तरफ अगर कवर प्लेट लगाया, सिंगल बोलेंगे, एक ही तरफ लगाया, ऊपर की तरफ ऐसे कवर प्लेट लगाया, ऐसे ऐसे होल किया, यहाँ पे रिवेट डाल दिया, या कि यहाँ पे वेल्ड कर दिया, यहाँ पे ऐसे ऐसे वेल्ड कर दिया। तो अगर एक तरफ कवर लगाया तो उसको बोलेंगे सिंगल कवर बट ज्वाइंट। क्या बोलेंगे? Single cover butt joint. मान लीजिए दोनों तरफ कवर लगाया तो उसको बोलेंगे डबल कवर बट ज्वाइंट। तो मन में आइडिया आएगा यार, मन में एक सवाल उठेगा कि भैया सिंगल कवर और डबल कवर में क्या अंतर है? तो देखो दोस्तों, सिंगल कवर के अंदर सिमेट्री नहीं है। सिमेट्री बोले तो सिमेट्री का मतलब ये है कि देखो इधर साइड तो है एक प्लेट, पर नीचे प्लेट नहीं लगी, तो अगर अपन इसको एक्स एक्सिस के अबाउट कट करेंगे तो क्या सिमेट्रिकल है ये? नहीं है ना। तो अनसिमेट्रिसिटी आ जाती है, जिसके कारण भी रोटेशन का इफेक्ट आ जाता है, स्टेबल नहीं रहता कुल मिलाकर स्ट्रक्चर अगर सिमेट्रिकल नहीं है तो। हमको इसको सिमेट्रिकल बनाना पड़ता है यार, तो इसलिए हमको क्या किया करना पड़ेगा, एक प्लेट नीचे भी लगा दो। अब बताओ, अब आप इसको एक्स के अबाउट काटो, वाई के अबाउट काटो, अब ये सिमेट्रिकल है, अब इसकी स्ट्रेंथ बहुत बढ़िया। तो क्या बोलते हैं, जो अगर दोनों तरफ अपन ने कवर लगाया तो इसको बोलेंगे, ठीक है, डबल कवर बट जॉइंट, ठीक है, डबल कवर बट जॉइंट इसको बोलेंगे, ठीक है। और अगर एक तरफ लगाया तो सिंगल कवर। तो सबसे बेस्ट कौन सा है जिसके अंदर ना तो इसेंट्रिसिटी आएगी ना तो अनसिमेट्रिसिटी आएगी, ठीक है, उसको बोलेंगे, वो होती है आपकी डबल कवर बट जॉइंट। ये बहुत स्टेबल होता है, ठीक है। तो अपन यही जनरली बनाते हैं, लैप जॉइंट के अंदर इसेंट्रिसिटी आ जाती है। बात क्लियर हुई कि नहीं हुई, बताइए, बोलिए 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 रश्मि जी बोलिए, आई आवाज नहीं आई? हाँ समझ में आ गया जो हमने समझाया, ये क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट, ओके। अब आप पूछोगे भैया, थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन पूछते रहा करो बीच में, है ना, तो मजा आता है पढ़ाने में। अब आप पूछोगे यार भैया ये जो आप लैब जॉइंट में बता रहे हो इसेंट्रिसिटी है, क्या इसका कोई इलाज नहीं है, क्या है कोई लाइलाज बीमारी है? मान लीजिए मेरा मन कर रहा है लैप ही जॉइंट बनाऊं, तो क्या ये इसेंट्रिसिटी को अपन दूर नहीं कर सकते? तो कर सकते हैं, कुछ फैक्टर्स होते हैं, आगे जब आप डिजाइन करेंगे तो समझेंगे। इसेंट्रिसिटी को भी रिड्यूस कर सकते हैं, फोर्स पर डिपेंड करता है कितना ज्यादा आ रहा है, ठीक है। तो इसके लिए फिर कुछ और एक्स्ट्रा कनेक्शन डाल देते हैं, कुछ दो चार रिबिट बढ़ा देंगे, डिजाइन कर सकते हैं, डिपेंड करेगा इसेंट्रिसिटी है कितनी, ठीक है। तभी तो समझेंगे इस चीज को, इसेंट्रिसिटी का इसका भी इलाज है, ला इलाज नहीं है, ठीक है, कोरोना थोड़ी है, इसका भी इलाज है, ठीक है। तो ठीक है, चलिए ये तो बात हो गई किसकी, टाइप्स ऑफ जॉइंट की। तो ये दो प्रकार के जॉइंट है। अब पढ़ेंगे अपन सिंगल कवर हमने समझा दिया, एक तरफ लगाओगे तो सिंगल कवर है, चलिए बना भी देते हैं। इसको बोलते हैं क्या भाई, डबल बट का जॉइंट को दो पार्ट में बांटते हैं अपन, कौन सा है, पहला सिंगल कवर, ठीक है, सिंगल कवर, दूसरा होता है आपका double cover, double cover butt joint. Double cover का उदाहरण ये है, सिंगल कवर का उदाहरण ये है। अब मैंने ये चीज, मैं जो बोलता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बोलता हूँ, ठीक है, मजाक में बोलता हूँ तो सीरियसली लिया करो आप। मैं समझाने का तरीका मेरा ऐसा है कि आपकी बात एकदम बस जाए, भूले ना, लेकिन जो बोलता हूँ बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे मैंने बोला कि डबल कवर बट जॉइंट से ज्यादा, मैं डबल कवर बट जॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ज्यादा मजबूत है as compare to single cover. ऐसा क्यों है? It's because of symmetricity, क्योंकि सिंगल कवर के अंदर सिमेट्रिसिटी नहीं है, देख लो आप यहाँ पे, है ना, लेकिन डबल कवर के अंदर सिमेट्रिसिटी है, तो स्टेबल स्ट्रक्चर नहीं होगा अगर आप सिमेट्रिसिटी को ध्यान नहीं दोगे तो। सिमेट्रिसिटी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्ट्रक्चर स्टेबल होना चाहिए, इसलिए हमको डबल कवर ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है बनाना, ये ज्यादा सही है हमारे लिए, ठीक है ना, क्लियर हुआ ना। चलिए ये हो गया। अब यहाँ तक ज्वाइंट पढ़ने के बाद अपन आएंगे फेलियर मैकेनिज्म पर, ठीक है भाई साहब। अच्छा ठीक है, अपन ने ऐसे तो डिजाइन कर दिया, अब बताइए इसके अंदर फेल क्या क्या हो सकता है, पहले हमको पता होना चाहिए ना। हाँ यार, रोड में चलने से पहले हमको ये पता होता है ना कि एक्सीडेंट हो कैसे सकता है, तभी तो अपन उससे बच सकते हैं, है कि नहीं। तो पहले तो पता करना पड़ेगा ना क्या क्या हो सकता है। कोरोना होने से पहले पता करना पड़ता है ना यार कि कारण क्या क्या है उसके होने के, तभी तो अपन बचेंगे। तो वही बोलते हैं 2 गज की दूरी, मास्क है जरूरी है ना, सैनिटाइजर वैनिटाइजर लगाते रहिए, इसीलिए ना पहले पता होना चाहिए। सेम चीज यहाँ भी है यार, हमको जो हमारा स्ट्रक्चर फेल हो उससे पहले बता दो कि फेल हो क्या क्या सकता है इसके अंदर, है कि नहीं, तो वही समझेंगे अब। तो देखो दोस्तों इसके अंदर दो ही चीज तो है, क्या क्या है, तो क्या भाई इसके अंदर दे दे कि दो ही चीज तो है, क्या क्या, एक तो प्लेट, दूसरा रिविट, यानी कि दूसरा कनेक्शन। एक आपने माइल्ड steel की प्लेट ली है, दूसरा कनेक्शन से जोड़ दिया है। इसके अलावा क्या कोई चीज है इसके अंदर, बताइए? नहीं है ना, कोई चीज तो नहीं है। तो और क्या हो फेल हो सकता है? तो कहेंगे भैया जब कोई चीज है नहीं तो क्या बाहर से फेल होने आएगा, इन्हीं में तो से कोई फेल होगा। तो चलिए पढ़ते हैं फेलियर मैकेनिज्म, ठीक है, लिखिएगा, हेडिंग डालिएगा फेलियर मैकेनिज्म, फेलियर मैकेनिज्म, ठीक है, mechanism of connection, failure mechanism बस डालिए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों दो चीजें तो है, दो चीजों में क्या क्या फेल होगा, या तो आपने जो steel की प्लेट यूज की है, steel प्लेट, ये steel की प्लेट फेल होगी, या तो मान लीजिए क्या फेल हो सकता है, ये तो आपका कनेक्शन फेल होगा, ठीक है। आप कनेक्शन कौन सा यूज कर रहे हैं, अपन रिविट कनेक्शन पढ़ रहे हैं ना, तो रिविट कनेक्शन फेल होगा, इसको बोल देते हैं कि अपना रिविट कनेक्शन फेल हो सकता है। तो या तो कनेक्शन फेल होगा तो रिविट फेल होगी। चलिए इसको कनेक्शन हटाइए, कनेक्शन तो अपन ने शुरू में पढ़ लिया, अब अपन क्या पढ़ रहे हैं, रिविट कनेक्शन, तो रिविट लिखेंगे। तो या तो steel प्लेट फेल होगी, ठीक है, या तो आपका रिविट फेल होगा, यही दो में से कोई ना कोई फेल होंगे भाई साहब, ठीक है, यही दो में से कोई ना कोई फेल होंगे। ओके, क्या बात, चलिए बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है। रिविट फेल होगा या तो प्लेट फेल होगी। अब ये कैसे कैसे फेल हो सकते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं रिविट फेलियर से। देखो भाई साहब ये रिविट दो तरीके से फेल हो सकती है, कैसे कैसे। पहला तो इसके अंदर सीयरिंग हो जाए, ठीक है, और दूसरा इसके अंदर बियरिंग हो जाए, ठीक है। पहला फेलियर सीयरिंग में होगा, दूसरा होगा बियरिंग में। अब कहोगे भैया मेरे क्या बता रहे हो यार, ये क्या चीजें हैं सीयरिंग और बियरिंग, तो घबराओ नहीं, समझो पहले। सीयरिंग का मतलब ये होता है कि सीयरिंग फोर्स अगर आपने पढ़ा तो पैरेलल, किसी प्लेन के पैरेलल लगेगा। तो जैसे माना मैंने कि यार ये आपका एक आपका ये मान लेता हूँ एक प्लेट है, दूसरी प्लेट ये है, ठीक है, और यहाँ आपने एक रिबिट डाल दी ऐसे करके, ठीक है, ऐसे एक रिबिट लगा दी, इधर से एक लोड पी का, दूसरा लोड इधर से पी का। बाई दफा मान लो स्ट्रक्चर पर बहुत ज्यादा लोडिंग अचानक आ गई, अचानक लोडिंग ज्यादा आ गई, तो ये जो पी लोडिंग के कारण ये जो आपका कनेक्शन यहाँ से अगर कट जाए, यहाँ से रिबिट दो पार्ट में कट जाए, ये एक्स एक्स सेक्शन जो आपको दिख रहा है ना, यहाँ से रिबिट दो पार्ट में, मतलब रिबिट आपके पहले ऐसे थी, ठीक है, ऐसे, ये रिबिट आपकी फुल साइज ऐसे थी, थोड़ी बड़ी करते हैं ऐसे, ये रिबिट पहले थी अभी, ठीक है, पहले जब आप क्या आपका कनेक्शन नहीं बना था, फिर आपने कनेक्शन बनाया, फिर उसके ऊपर लोडिंग आई, लोडिंग आने के बाद क्या हुआ, यहाँ से ये दो पार्ट में कट गया, ठीक है, यहाँ से दो पार्ट में कट गया, तो किस तरीके से बन गया ये अब इस तरीके से हो गया, ये और ये। तो अगर इस तरीके से दो पार्ट में रिबिट कट जाए, ठीक है, और कटेगा कहाँ से, जहां से प्लेटें आपस में जुड़ी होंगी, तो अगर यहाँ से कट जाए तो इसको बोलते हैं सीयरिंग फेलियर। ये कब होता है, जब बहुत ज्यादा लोड आ गया अचानक, तो दो पार्ट में रिबिट टूट के कट गया, ये होता है सीयरिंग फेलियर, ठीक है, क्लियर ना, बात हमें समझ में आई सीयरिंग फेलियर। बात करेंगे बियरिंग फेलियर की। देखो भाई, बियरिंग फेलियर क्या होता है, बियरिंग फेलियर के अंदर रिबिट टूटेगी नहीं, लेकिन उसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है ना वो थोड़ा सा ऐसे टेढ़ा जाएगा इधर उधर, समझ रहे हो, मतलब सही से नहीं रहेगा। जैसे अभी रिबिट को नॉर्मल देख रहे हो तो ऐसे है, ठीक है, ऐसे रिबिट है नॉर्मल, एकदम बढ़िया सी है ना, इसके क्रॉस सेक्शनल आपको बराबर दिख रहे हैं एकदम चिकने चिकने, ठीक है, ऐसे एकदम परफेक्ट शेप साइज। लेकिन अगर रिबिट लोडिंग लगी ना तो इस लोडिंग के कारण क्या होगा कि इसकी शेप साइज बदल जाएगी। बदल कैसे जाएगी, ऐसे हो जाए रिबिट, कुछ ऐसे ऐसे लचक जाए, ठीक है, ऐसे है ना, थोड़ा इधर पचक, ऐसे कुछ ऐसा हो, ऐसे हो जाए, है ना। अब इसके कारण क्या होगा, जैसे रिबिट लचकेगी ना तो उसके अंदर थोड़ी बहुत क्या आ जाएगी, चाल आ जाएगी, इधर उधर खिसकने लगेगा, हिलने लग जाएगा। आपने कई बार देखा होगा यार घरों में हमारे, क्या एग्जाम्पल बताएं इसका, कभी देखा होगा अगर दो प्लेटें कहीं पे जुड़ी हुई है, ठीक है, दो प्लेटें आपस में जुड़ी हुई है किसी रिबिट से, तो अगर काफी दिन हो चुके होते हैं तो रिबिट थोड़ा सा हिलने लग, दो प्लेटें आपस में हिलने लग जाती है, ऐसे ऐसे, एकदम फिक्स नहीं रहता, थोड़ा उनके अंदर चाल आ जाती है। चाल कहाँ से आती है, बीयरिंग फेलियर कारण आती है। ऐसा रिबिट इधर उधर मतलब ऐसा लचक वचक गए है ना, इधर से लचक गया ऐसे करके ऐसे, ठीक है, तो इसके कारण क्या है, थोड़ी सी चाल आ जाएगी। तो इस प्रकार के फेलियर को बोलते हैं बियरिंग फेलियर। क्या बोलते हैं भाई, बियरिंग फेलियर, ठीक है। क्रॉस सेक्शनल इसका जो है तो क्रॉस सेक्शन इसका, क्रॉस सेक्शन साइज, ठीक है, क्रॉस सेक्शनल एरिया जो है तो ये सर्कुलर ना रह करके, पहले तो अभी तो सर्कुलर था, यहाँ पे देखा एकदम बढ़िया गोल था, अभी मैं इसका आपको फ्रंट भी दिखा रहा हूँ इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है। अगर आप इसको ऐसे देखोगे ऊपर से तो सर्कुलर दिखाई देगा, ऊपर से अगर देखोगे ना, इधर से मान लो देख रहे हो आप, तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, क्रॉस सेक्शन इसका ऐसा है, ठीक है। तो सर्कुलर क्रॉस सेक्शनल एरिया शुरू में था, वो अब कैसा हो गया है, थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, सर्कुलर ना रह गया, अनसर्कुलर हो गया है, ठीक है। इलिप्सिकल हो जाए, थोड़ा सा इलिप्स आ जाए, ठीक है, इलिप्सिकल हो जाए, तो उसको बोलते हैं अपन क्या, बियरिंग फेलियर। फेलियर समझ में आया कि नहीं आया? हाँ आगे, ओके। नेक्स्ट है आपका फेलियर। हाँ क्या बोल रहे हैं सुधा?
ओके, अरे आएगा भाई, हम पढ़ाएं समझ नहीं आए, ठीक है। ये तो रिबिट की बात हो गई। अब बात करेंगे steel प्लेट की। रिबिट में दो ही प्रकार का फेलियर होगा, सीयरिंग और बीयरिंग। अब हम डिजाइन करेंगे तो इसकी सीयरिंग स्ट्रेंथ फाइंड करेंगे पहले कि बताओ इस रिबिट की स्ट्रेंथ कितनी है, एक्चुअल में इसकी औकात कितनी है, तो सीयरिंग स्ट्रेंथ निकालेंगे। फिर जो उसमें सीयर आएगा उसकी स्ट्रेंथ से कमाई देंगे। ये लो अब बताओ, फेल करके दिखाओ, है ना। वैसे हमको पता चल गया ना, पहले से निकाल लेंगे, हम दिमाग आदमी है, सिविल इंजीनियर है, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम पहले पता कर लेंगे कि अच्छा इस रिविट की सीयर स्ट्रेंथ है कितनी, मतलब ये कितना सीयर ले सकता है। बोले अच्छा ये तो 20 ले सकता है क्योंकि माइल्ड steel का बना है, कितना ले सकता है, अच्छा 20 ले सकता है, चलो ठीक है। मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, 20 ही नहीं लेता, अधिक लेता है, 20 ले सकता है। अच्छा तो इसमें काम करते हैं, इसमें अपन लोड ही इतना देंगे कि फ्यूचर में अगर लोड के कारण सीयर आएगा भी तो कितना आएगा, वो इसके ऊपर आएगा मान लो 15, 18, 20 नहीं आएगा क्योंकि 20 में तो फेलियर हो रहा है। अपन इतना डिजाइन करेंगे उसका में 15, बहुत हद गया तो 18, इतने पर रह जाएगा तो फेलियर होगा ही नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से हमको दिमाग लगाना है, इसलिए हमारे यहाँ पे काम पड़ रहा है। अदरवाइज तो जोड़ने को तो वेल्डर भी जोड़ दे दो प्लेटों को। हमारा काम कहाँ पे, हमको ये लगाना है कि भाई सब कितना भी लोड आ जाए स्ट्रक्चर फेल नहीं होना चाहिए। तो हमको पहले से पता कर लो कि इस रिबिट की औकात कितनी। बीयरिंग के अंदर भी देख लेंगे इसकी बीयरिंग स्ट्रेंथ कितनी है, इतना लोड दो कि उसके अंदर वो चाल बनी ना पाए, फेलियर हो ही ना पाए। ऐसा करते हैं अपन इंजीनियरिंग के अंदर, ठीक है ना। अब बात करेंगे steel प्लेटों की। इसके अंदर तो फेलियर समझ गए आप लोग, steel प्लेट कैसे कैसे फेल हो सकती है, ठीक है। मजा आ रहा पढ़ने में नहीं आ रहा भाई, फील आ रही नहीं आ रही? अगर मुझे मजा पढ़ाने में मजा आ रहा तो I think आपको पढ़ने में तो मजा आ ही रहा होगा, ठीक है ना। चलिए समझते हैं आगे। अगला क्या है आपका, steel प्लेट। अब देखो ये steel प्लेट कैसे फेल होती है। steel प्लेट चार तरीके से फेल हो सकती है, टियरिंग, बियरिंग, सीयरिंग और स्प्लिट। चार प्रकार से हो सकती है, फटाफट लिखेंगे। टियरिंग, ये मैं आपको इतने सरल लैंग्वेज बता रहा हूँ इसको समझ में आ जा रही है ना, बड़े वैसे कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आते बहुत दिन तक। टियरिंग, बियरिंग, बियरिंग के बाद कौन सा, टियरिंग, बियरिंग, सीयरिंग, और ये आपका एक स्प्लिट फेलियर, स्प्लिट फेलियर, ठीक है। टियरिंग, बियरिंग, सीयरिंग और स्प्लिट फेलियर, ऐसे करके ये जो है आपके चार प्रकार के होते हैं, ठीक है, चार प्रकार के। टियरिंग क्या होता है, बियरिंग क्या है, देखो मान लेते हैं दो प्लेटें आपस में जुड़ी हुई है, ठीक है, दिख रहा है सबको क्लियर ना, ओके। जैसे मान लेते हैं दो प्लेटें आपस में जुड़ी हुई है, एक इधर से पी का लोड लग रहा है, एक इधर से पी का लोड लग रहा है, और यहाँ पे एक कनेक्शन, ठीक है। अब इस लोडिंग के इस यहाँ पे लोडिंग का ऐसे ऐसे प्लेट फट जाए, ऐसे ऐसे जहां से कनेक्शन बना हुआ ऐसे, ये दिख रहा है आपको क्रैक, एक्स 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 जो क्रैक है, ये आपका क्रैक है, ठीक है। यहाँ से ऐसा क्रैक आ जाए और इस क्रैक के कारण यहाँ से मान लो फाइनल फेलियर हो जाए, ठीक है, यहीं से फाइनल क्या हो जाए आपका, फेलियर हो जाए। तो इस प्रकार के फेलियर को बोलते हैं टीयरिंग फेलियर। प्लेट फट जाए, दो पार्ट में प्लेट फट के टूट जाए। बियरिंग फेलियर क्या होता है आपका, ठीक है, बियरिंग फेलियर क्या होता है, बियरिंग के अंदर ऐसा होगा, मान लेता हूँ ये प्लेट है आपकी, ये दूसरी प्लेट है, ये लोड लगा पी का, ठीक है, ये आपकी एक लगा हो मान लो क्या बोल्ट है। अब इसके बाद क्या होगा ना, इस तरीके से फेल होगा, ठीक है, यहाँ से सेक्शन ऐसे बढ़ेगा, ऐसे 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 ऐसे, और फाइनल जो प्लेट है आपकी यहाँ से ऐसे फट जाएगी इस तरीके से, मतलब यहाँ से ऐसे तरीके से फेलियर होगा ऐसे, ठीक है, इस तरीके में जाएगा, यहाँ से बोल्ट के बोल्ट खींच के निकल जाएगी, बोल्ट ऐसे फड़ फाड़ देगा उसको ऐसे, मतलब समझ रहे हो, देखा हो कभी यार फेलियर, दो प्लेटें मान लगी है, ठीक है, ऐसे इधर की steel प्लेटें उठने लग जाए, यहाँ से फट के निकल जाए steel प्लेट, ऐसे फेलियर को बोलते हैं अपन क्या, बियरिंग फेलियर। सीयरिंग में क्या होता है, सीयरिंग में क्या होता है, देखिए सीयरिंग के अंदर क्या होता है, मान लेता हूँ ये आपकी पहली प्लेट है, ये आपकी दूसरी प्लेट है, ये पी की लोडिंग है, ये पी की इधर लोडिंग है, यहाँ पे एक बोल्ट लगा है, तो जितने पर बोल्ट का क्रॉस सेक्शन एरिया है ना, लोड लगा तो ये वाला एरिया गायब, यहाँ से खींचो उतना एरिया लेके भाग गया बोल्ट, है ना, ये अपने बराबर एरिया लेके निकल लिया भाई साहब ने, ठीक है, इतना एरिया, ये वाला प्लेट का एरिया लिया और फाड़ के निकल गए, इसको बोलते हैं सीयरिंग फेलियर, सीयर हो गया उतने से, इसको बोलते हैं सीयरिंग फेलियर, ठीक है। इसके बाद एक और क्या है, स्प्लिट फेलियर। देखो स्प्लिट फेलियर क्या होता है, ये मान लेता हूँ प्लेट एक, ये दूसरी प्लेट है, ठीक है, ये पी की लोडिंग है, ठीक है, पी लोडिंग है। अब हो क्या एक्चुअली में, ये प्लेट आपकी कहाँ तक जा रही है, यहाँ तक जा रही है, ये यहाँ तक, ठीक है, ये आपकी दूसरी प्लेट है और ये आपकी पहली प्लेट, ये आपका बोल्ट लगा है। अब इस बोल्ट पे, अब देखो डायरेक्टली पता है लोडिंग कहाँ पे जाती है, जैसे आपने दो प्लेटों को जोड़ रखा है ना, एक प्लेट दूसरा प्लेट ऐसे जोड़ा है कनेक्शन लगा के ऐसे, तो इन पे अगर होल बना के जोड़ा है तो लोडिंग तो सीधे कनेक्शन पे आएगी ना, बोल्ट पे आएगी। ऐसा आप खींचोगे तो पूरा कौन सह रहा है इस लोड को, बोल्ट सह रहा है, ठीक है, या कि रिबिट सह रहा है। तो ये जो लोडिंग है, इस लोडिंग के कारण होगा क्या कि ये जो फेलियर है, ये यहाँ से प्लेट फटे ऐसे, और प्लेट फट करके क्या हो जाए, प्लेट फट करके ऐसे बन जाए इस तरीके से, ऐसे, और इधर साइड इस तरीके से, प्लेट ऐसे फट करके ऐसे फैल जाए, ठीक है, ऐसे फट करके ऐसे स्प्लिट हो जाए, फैल जाए, इसको बोलते हैं अपन क्या, स्प्लिट फेलियर, ठीक है, क्या बोलते हैं, स्प्लिट फेलियर। तो चार प्रकार के फेलियर आपको प्लेट के अंदर देखने को मिलेंगे। अब इसको अपन रजिस्ट कैसे करेंगे, तो देखो इसके अंदर अपन ये जो बियरिंग हो गया, ये सीयरिंग हो गया और ये स्प्लिट हो गया, ये तीनों सिर्फ एक फिनोमिना होता है, इंड डिस्टेंस। इंड डिस्टेंस क्या थी अगर आपको याद हो तो, फोर्स की दिशा में आखिरी रिविट, आखिरी रिविट के सेंटर से प्लेट के सिरे तक की दूरी, इसको बोलते हैं अपन इंड डिस्टेंस। इस इंड डिस्टेंस को मैक्सिमम प्रोवाइड कर देते हैं, सफिशियंट, लगभग 1.5 dB करीबन, ठीक है, इतना प्रोवाइड कर देते हैं तो ये तीनों जो फेलियर हो रही है नहीं होते, ये रजिस्ट हो जाते हैं तीनों एक ही काम करने से, बस इंड डिस्टेंस सफिशियंट दे दो। बचा आपका टीयरिंग फेलियर, इसके लिए अपने को डिजाइन करना पड़ता है कि प्लेट नहीं फटनी चाहिए, प्लेट की स्ट्रेंथ के बराबर ही आप लोड दो, उससे ज्यादा लोड दोगे ना तो प्लेट फटने लग जाएगी, तो इसलिए प्लेट नहीं फटनी चाहिए, है ना, इसलिए अपन क्या करते हैं उसके बराबर लोड देते हैं। तो अपन टीयरिंग के लिए डिजाइन करेंगे, इनके लिए मैक्सिमम इंड डिस्टेंस दे देते हैं। क्या करते हैं इनको रजिस्ट करने के लिए सफिशियंट इंड डिस्टेंस, ठीक है, सफिशियंट इंड डिस्टेंस प्रोवाइड कर देते हैं इनके लिए, और टीयरिंग के लिए डिजाइन करते हैं। तो अपन फाइनल डिजाइन किसके लिए करेंगे, दो चीज, सीयरिंग और बीयरिंग के लिए करेंगे रिबिट की, और टीयरिंग के लिए करेंगे प्लेट की। तो कनेक्शन के, रिबिटेड कनेक्शन के अंदर तीन चीज की डिजाइनिंग करनी है। पहला तो shearing of rivet, bearing of rivet और टीयरिंग ऑफ प्लेट। बाकी ये सब सफिशिएंट इंड डिस्टेंस से सॉल्व हो जाएंगे, इनका कुछ करना नहीं है, थोड़े अच्छे टाइप के मैक्सिमम इंड डिस्टेंस दे दो सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन जो आपकी टीयरिंग है, सीयरिंग है और बियरिंग है, वो तीनों आपको डिजाइन करनी पड़ेगी और ये डिजाइनिंग पढ़ेंगे, ठीक है। और डिजाइनिंग करने से पहले, डिजाइनिंग का मतलब क्या है, डिजाइनिंग का मतलब है कि आप कितना मोटा रिबिट प्रोवाइड करोगे, कितनी कितनी मोटी प्लेट प्रोवाइड करोगे, ठीक है, कितना ये डिस्टेंस दोगे, ये सब डिजाइन करना है अपने को। इंड डिस्टेंस कितना रखोगे, कितनी दूर दूर पे रिबिट रखोगे, उनके डिस्टेंस क्या होगी, ये सब डिजाइन करना है। तो ये सब करने से पहले हमको रिबिट की और प्लेट की स्ट्रेंथ फाइंड करनी पड़ेगी। क्या क्या, सबसे पहले स्ट्रेस, देखो कोई चीज मान लो जैसे लोडिंग के कारण मान लो सीयरिंग फेलियर हो रहा है ना, हमको फेलियर से पहले यार ये तो सीयर में फेलियर हो जा रहा है, हमको ये फाइंड करना पड़ेगा कि भाई साहब ये जो सीयरिंग स्ट्रेंथ कितनी है उसकी। अगर हमको सीयरिंग स्ट्रेंथ पता चल जाए ना, तो हम लोग सीयरिंग स्ट्रेंथ के बेस पर, ठीक है, सीयरिंग स्ट्रेंथ के बेस पर अपन उसको उतना ही लोड देंगे जितनी उसकी स्ट्रेंथ है, तो उस पर फेलियर नहीं होगा। हमको ये तीन चीजें फाइंड करनी पड़ेंगी। क्या क्या, पहली चीज क्या होती है, सीयरिंग स्ट्रेंथ, जिसको डिनोट करते हैं अपन PS से। किससे डिनोट करते हैं सीयरिंग स्ट्रेंथ को? सीयरिंग स्ट्रेंथ को डिनोट करते हैं PS से, बियरिंग स्ट्रेंथ को डिनोट करते हैं PB से, और टीयरिंग स्ट्रेंथ को डिनोट करते हैं PT से। ये तीनों चीजों को के बारे में निकालना पड़ेगा, फिर इन पर स्ट्रेस निकालना पड़ेगा, ठीक है। और देखो जो आपकी बॉडी में, आपकी steel structure में जो लोडिंग आ रही है ना, वो जो है वो इन तीनों से कम ही होनी चाहिए, ठीक है। वो इन तीनों से जो है तो एक्सटर्नल लोड आपका, मतलब जो इनकी बियरिंग स्ट्रेंथ है, टीयरिंग स्ट्रेंथ है, ये सब ज्यादा होनी चाहिए किससे, आपके एक्सटर्नल लोड से, तभी तो आपका सुरक्षित होना, मतलब जो लोड आ रहा है उसके से ज्यादा आपकी स्ट्रेंथ हो, तभी तो आप फेल नहीं होगे, अदरवाइज तो फेल हो जाओगे। ये डिजाइनिंग हमको करनी है, ठीक है।
ओके, तो कितने बज गए? 10:30 हो चुके हैं, ठीक है। तो ये हो गया आज की क्लास आपकी steel structure की, ठीक है। आशा करता हूँ पसंद आई होगी। कल अपन इसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू क्या करेंगे, कल पढ़ेंगे रिबिट वैल्यू और सीयरिंग स्ट्रेंथ निकालेंगे, बीयरिंग स्ट्रेंथ कैसे कैलकुलेट करते हैं रिबिट की स्ट्रेंथ, कनेक्शन की स्ट्रेंथ कैसे निकालते हैं, इस पूरे पूरे कनेक्शन की बात करें तो उसकी स्ट्रेंथ कैसे निकालेंगे, ठीक है। दूसरी चीज सीयरिंग स्ट्रेंथ कैसे होगी, टीयरिंग कैसे निकालेंगे, बीयरिंग कैसे निकालेंगे, रिबिट वैल्यू क्या होती है, कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी और पढ़ेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रेस के बारे में पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे कल के लेक्चर में, ठीक है। बाकी आज के लेक्चर यहीं पे, इसके बाद फिर अगले लेक्चर में अपनी डिजाइनिंग स्टार्ट हो जाएगी कनेक्शन की, रिबिट डिजाइनिंग, ठीक है। ठीक है, समझ में आया सभी को? आ गया? बताइए बताइए। हाँ बढ़िया, समझ में आया एकदम मस्त। कहीं पे कोई डाउट? बोलिए बोलिए, कोई डाउट? हाँ, आवाज नहीं आ रही ज्योति, आपकी आवाज नहीं आ रही। ठीक है, तो क्या क्या नहीं आ रही आवाज? क्लियर बोलिए, क्लियर बोलिए। हाँ थोड़ा क्लियर बोलिए। तो ये बोल रहे हैं, हाँ ठीक है, हाँ मतलब एकदम सब कुछ क्लियर हो गया ना अभी तक का जितना पढ़े, कोई डाउट नहीं अभी तक steel में। चलिए बढ़िया, इस तरह की steel कवर करेंगे अपन, ठीक है। आज कितने दिन अपना, आज चौथी क्लास थी, पांचवी क्लास थी? चौथी क्लास, ओके ओके ठीक है। चलिए करते रहिए कंटिन्यू, ठीक है ठीक है। तो thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। जो लोग यूट्यूब के अंदर देख रहे हैं वीडियो, वो लोग अगर कंप्लीट लाइव आके पढ़ना चाहते हो, ठीक है, लाइव में जो मजा है ना वो और कहीं नहीं, तो लाइव के अंदर अगर आके पढ़ना चाहते हो तो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन पर। और दूसरी चीज़ व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा और व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, या कॉल करके भी बात कर सकते हो। तो ये जो अपना पूरा बैच है कंप्लीट, इसके साथ इसके बाद QSC second भी स्टार्ट होगी, दोनों ज्वाइन कर सकते हो। चलिए मिलते हैं, thank you so much next lecture में, ठीक है।